देखो ये भी थोड़ा सा समझने वाला क्वेश्चन है। हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल से क्वेश्चन पूछा गया है। ये बोल रहा है एक डिसऑर्डर है जिसका नाम है sickle cell anaemia. We know कि sickle cell anaemia is an autosomal recessive disorder. Pedigree को आप लोग लॉजिक से सॉल्व कर सकते हैं बहुत इजीली, लॉजिक के साथ साथ ट्रिक्स से बहुत इजीली इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता था। तो हेलो बच्चों, मेरा नाम है आकाश और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं IAT 2023 का पेपर डिस्कशन। स्पेसिफिकली हम बात करेंगे बायोलॉजी सेक्शन की। पेपर डिस्कस करने से पहले देख लेते हैं कि पेपर एक्चुअली में था कैसा, थो, थोड़ा सा एनालाइज करके देखते हैं इस पेपर को। तो ये पेपर का अगर मैं लेवल बोलूँ तो पेपर का लेवल ईजी टू मॉडरेट के बीच में था, है ना। हम बोल सकते हैं कि मॉडरेट था लेकिन towards the easier side. Factual question ज़्यादा पूछे गए थे, कुछ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी पूछे गए थे, जैसे बायोटेक्नोलॉजी से, हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल से, सेल बायोलॉजी से, जेनेटिक्स से थोड़े बहुत कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछे गए थे। बट मेजरली यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे जो फैक्चुअल हैं, जो आपको रिवीजन के थ्रू आएंगे। तो इसीलिए मैं बायोलॉजी सेक्शन में बार बार बोलता हूँ कि अगर आपको बायोलॉजी में 15 आउट ऑफ 15 स्कोर करना है तो आपको एनसीईआरटी की रिगरस रीडिंग करनी पड़ेगी और बार बार करनी पड़ेगी, रिपीटेड रिवीजन्स करने पड़ेंगे। ठीक है, देखते हैं पेपर को कि पेपर के क्वेश्चंस कैसे थे। अगर मैं बात करता हूं पहले क्वेश्चन की, तो ये पहला क्वेश्चन एक्चुअली में वहां से पूछा गया है जो पार्ट डिलीट हो गया है, क्योंकि हमें पता है कि एनसीईआरटी रेशनलाइज हो चुकी है तो इससे कुछ पार्ट हट चुके हैं। ये क्वेश्चन रेशनलाइज एनसीईआरटी में हटे हुए पोर्शन से है। अगर मैं यहाँ इस क्वेश्चन की बात करता हूं तो ये सेल, अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करता हूं तो ये question structural organisation in animal से पूछा गया है, टिश्यू वाले पार्ट से। तो यहाँ पे हमें टिश्यूज दिए हुए हैं और उनके फंक्शन से हमको उसको मैच करना है। तो हमें पता है स्क्वैमस टिश्यू जो है वो एक्सचेंज ऑफ गैसेस में हेल्प करता है, तो ऑप्शन मैच कर लेते हैं। तो स्क्वैमस जो है टिश्यू एक्सचेंज में या डिफ्यूजन में इन्वॉल्व होता है। क्यूबॉइडल एपिथेलियम का फंक्शन हमें पता है कि cuboidal epithelium reabsorption and secretion में इन्वॉल्व होता है। ठीक है, तो अगर मैं क्यूबॉइडल एपिथेलियम का देखूं यहां पे तो इसका ऑप्शन हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट कॉल्यूमनर एपिथेलियम में हमें एक बहुत ही खास बात पता होती है कि कॉल्यूमनर एपिथेलियल के जो सेल्स होते हैं उनका न्यूक्लियस बेसल होता है। तो यहीं से इसका आंसर हमें पता चल जाएगा कि कॉल्यूमनर एपिथेलियम का बेसल न्यूक्लियस है। और बाकी सीलिएटेड एपिथेलियम जो होती है उसका भी हमें आइडिया होता है कि जिस चीज़ में भी सीलिया होती है वो मूवमेंट एंड लोकोमोशन में रोल प्ले करता है। और यहाँ पे ऑप्शन भी एक ही बचा हुआ है कि ये मूवमेंट में हेल्प करता है। ठीक है, हालांकि इस क्वेश्चन में पूरा क्वेश्चन पढ़ने की भी जरूरत नहीं थी, अगर आपको पी का ऑप्शन पता है तो सारा ही आंसर आपका आ जाता है, क्योंकि पी का फोर सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है। तो इस तरह से भी आप ऑप्शंस देख के भी जज कर सकते हैं आंसर को। ओके, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन भी डाइजेशन चैप्टर का है, हालांकि डाइजेशन भी डिलीटेड पार्ट में है, लेकिन ये क्वेश्चन कहीं और से भी लिंक करके पूछा जा सकता है। ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई पेप्टोन्स क्या होते हैं। पेप्टोन्स, पी से पेप्टोन, पी से प्रोटीन होता है। जब प्रोटीन का डाइजेशन होता है तो प्रोटीन जब टूटती है छोटे-छोटे पार्ट्स में तो they are the fragments of that large polypeptide chain. तो peptones are actually the fragments of a large polypeptide chain. यही चीज का आंसर हो जाएगी। तो it's a partially digested protein. Okay, next देखते हैं। देखो ये क्वेश्चन जो है ये बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर का है, काफी ज्यादा फैक्चुअल क्वेश्चन है। अगर आपने एनसीईआरटी बायोलॉजी पढ़ी होगी, बायोमोलिक्यूल चैप्टर पढ़ा होगा, वहां पे एक टेबल दिया हुआ है, उसी से ये क्वेश्चन है। ओके, इंसुलिन जो है वो इसमें से किस चीज से मैच करता है? हमें पता है insulin is a polypeptide chain और a protein, and proteins are always heteropolymers. Okay, तो प्रोटीन इज अ हेट्रोपॉलीमर। अब यहीं से इसका आंसर आ जाएगा क्योंकि P का 4 एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, तो इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं। बट लेट अस सी और अदर ऑप्शन आल्सो। इनुलिन जो है ये एक कार्बोहाइड्रेट है, it's a homopolymer of sugar molecule. ठीक है, तो इट्स अ होमोपॉलीमर। लेक्टिन हमें पता है कि इट्स अ सेकेंडरी मेटाबोलाइट। ठीक है, और हमें पता है लेसिथिन जो है ये क्वाटर्नरी अमोनियम डेरिवेटिव होता है। ओके, तो इसका आंसर हो जाएगा P का 4 Q का 2 वाला ऑप्शन। तो P का 4 Q का 2 वाला ऑप्शन फर्स्ट ही है। ओके, चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ये क्वेश्चन पूछा गया है हमारे सेल बायोलॉजी से। सेल बायोलॉजी में भी सेल डिवीजन पार्ट से। बहुत बार ये चीज़ क्लास में भी डिस्कस की गई थी और हमारे क्रैश कोर्स में भी डिस्कस किया गया था, मॉक टेस्ट में भी ऐसे क्वेश्चंस आए थे। देखते हैं क्या ये क्वेश्चन कह रहा है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक ड्रग है जो कि माइक्रोट्यूबुल फॉर्मेशन को इनहिबिट करता है। तो ऐसा ड्रग जो माइक्रोट्यूबुल फॉर्मेशन को इनहिबिट कर रहा है वो सबसे पहले कौन सी स्टेज ऑफ सेल डिवीजन को अफेक्ट करेगा, ये इस क्वेश्चन ने पूछा है। और हमें पता है कि माइक्रोट्यूबुल यानी कि spindle formation, spindle fibre formation की बात कर रहा है। तो spindle fibre formation for the first time कौन सी स्टेज ऑफ सेल डिवीजन या माइटोसिस में होती है? हमें पता है कि it actually occurs for the first time in metaphase stage. तो metaphase should be the answer here. ठीक है, इसमें बस आप लोगों को ये चीज पता होनी चाहिए थी कि यार कौन सी स्टेज ऑफ सेल डिवीजन में क्या फंक्शंस होते हैं, क्या काम होते हैं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
ये क्वेश्चन जो है इस ये एक हम बोल सकते हैं कि लिंक्ड टाइप का क्वेश्चन है, है ना, मॉर्फोलॉजी ऑफ प्लांट्स और ये और भी रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स से मिक्स किया हुआ क्वेश्चन है। देखते हैं क्या बोल रहे हैं। ये बोल रहे हैं कि इनकरेक्ट बताना है हमको। एक एक करके सारे ऑप्शंस देखते हैं। कह रहे हैं कि मोनोकॉट सीड में जो मेम्ब्रेनस सीड कोट होता है जो कि फ्रूट्स वॉल से फ्यूज होता है उसको एल्यूरॉन लेयर बोलते हैं। हमें यह पता है कि मोनोकॉट्स में एल्यूरॉन लेयर तो प्रेजेंट होती है, लेकिन मोनोकॉट्स में एल्यूरॉन लेयर फ्रूट और सीड के बीच फ्यूजन नहीं कराती है। Aleurone layer is something else जो कि सीड के अंदर प्रेजेंट होती है, इट्स अ प्रोटीनिशियस मेम्ब्रेन। यही स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जा रहा है, तो ए ही स्टेटमेंट गलत हो गया तो हमको पता चल चुका है, तो यही आंसर हो जाएगा। But let us see other options also. कह रहे हैं कि endosperm is not present in mature dicot seeds, बिल्कुल सही बात है। हमें पता है कि ज्यादातर जो डाइकॉट सीड्स हैं उन सब में एंडोस्पर्म मैच्योरिटी तक आते आते खत्म हो जाते हैं, तो ये तो ऑप्शन सही हो गया, मतलब स्टेटमेंट सही है, but we have been asked कि इनकरेक्ट बताना है। ओके, नेक्स्ट, डाइकोट्स में outer layer of seed is called testa, सही बात है, टेस्टा और टेगमेंट सीड कोट की लेयर्स होती हैं, ये भी बात सही है। फोर्थ, कोलियोप्टाइल और coleorhiza are present in monocots, this is also correct कि कोलियोप्टाइल और कोलियोराइजा मोनोकॉट सीड्स के फीचर्स होते हैं, उसमें प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, कोलियोप्टाइल जो है वो शूट टिप को कवर करता है, यानी कि वो प्लूम्यूल को कवर करता है, और जो कोलियोराइजा होता है वो रेडिकल को कवर करता है। ठीक है, तो they are in a way they are protecting the embryonic structures. Okay, तो इसका आंसर जो हो जाएगा, जो इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो है ए। ओके, चलते हैं नेक्स्ट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी डिलीटेड पोर्शन से ही क्वेश्चन पूछा गया है, सेकेंडरी ग्रोथ से क्वेश्चन पूछा गया है। बहुत ही आम तौर पे पूछे जाने वाला क्वेश्चन है ये। पूछ रहा है कि हम एज ऑफ अ ट्री को कैसे पता लगा सकते हैं। हमें पता है कि एज ऑफ ट्री को हम कैसे पता लगा सकते हैं, बाय सेकेंडरी ग्रोथ। जब कोई भी प्लांट सेकेंडरी ग्रोथ अंडरगो कर रहा होता है तो हर साल उसमें दो टाइप की रिंग्स बनती हैं। जो हम लोग तने देखते हैं या ट्रंक देखते हैं एक पेड़ में, है ना, ट्री में, उस, उसको अगर हम कट करेंगे तो उसमें हम लोगों को रिंग टाइप के स्ट्रक्चर मिलते हैं, और वही रिंग टाइप के स्ट्रक्चर कहलाते हैं स्प्रिंग वुड एंड ऑटम वुड्स। तो ऑटम वुड और स्प्रिंग वुड के नंबर्स को काउंट करके हम किसी भी ट्री की एज को पता कर सकते हैं, and that should be the answer of this question. ठीक है, तो क्या हो जाएगा, spring wood and autumn wood should be the answer, D is the answer. ठीक है, हालांकि ये पार्ट अभी आपकी रिवाइज एनसीईआरटी से रिमूव हो चुका है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
ये भी क्वेश्चन उसी पार्ट से है जो रिवाइज एनसीईआरटी में रिमूव हो गया है, ठीक है। Nitrogen fixation, biological nitrogen fixation से ये क्वेश्चन पूछा गया है। देखते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। पूछ रहे हैं कि करेक्ट स्टेटमेंट क्या है यहाँ पे, ठीक है, एक एक करके देखते हैं। कह रहा है कि catalytic redox centre of nitrogenase contains MoFe as cofactors. बिल्कुल सही बात है। जो नाइट्रोजनेज एंजाइम है इट्स अ मेटेलो एंजाइम या मेटेलोप्रोटीन, ओके, तो जिसमें कि मॉलिब्डेनम और iron as a cofactor act करते हैं। This is a correct statement. तो आंसर तो हमारा आ गया, करेक्ट पूछा गया था, but let us see other options also. देखते हैं, कह रहे हैं कि atmospheric nitrogen is fixed by nitrogenase by converting it from N2 to NO3। Nitrogen से नाइट्रेट में कन्वर्जन नहीं होती है भाई बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन में, नाइट्रोजन से अमोनिया में कन्वर्जन होती है, तो this is incorrect. Next, nitrogenase जो है वो बेस्ट फंक्शन करती है मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन में, ये ऐसा स्टेटमेंट बोल रहा है which is incorrect. Biological nitrogen fixation के लिए हमें एनारोबिक कंडीशन चाहिए होती है हमेशा ही। तो अगर कहीं भी ये पूछा जाता है कि for nitrogen, for nitrogen fixation हमको क्या चीज़ चाहिए, तो हमको ऑक्सीजन तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए होती है। इसीलिए हमारे जो प्लांट रूट होते हैं, रूट नोड्यूल्स होती हैं जहाँ पे नाइट्रोजन फिक्सेशन होती है, वहाँ पे एक ऑक्सीजन स्केवेंजर प्रेजेंट होता है जिसका नाम होता है लेग हेमोग्लोबिन। तो ये स्टेटमेंट तो हो जाता है गलत, क्योंकि ये कह रहा है कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में नाइट्रोजनेज बेस्ट एक्ट करती है, तो दिस इज रॉन्ग, ठीक है। ये कह रहा है कि भाई एस्पार्जीन और ग्लूटामिन जैसे अमाइड्स का ट्रांसपोर्टेशन फ्लोएम के थ्रू होता है, विच इज रॉन्ग। ये जितने भी अमाइड्स होते हैं एस्पार्जीन, ग्लूटामिन, इन सब का ट्रांसपोर्टेशन जाइलम वेसल के थ्रू होता है, जाइलम वेसल के थ्रू होता है, ठीक है। तो this statement is also wrong, तो the sole correct answer is A. तो वो तो हमको पहले ही पता चल गया था कि ए सही आंसर है, लेकिन बाकी आंसर को हमको रॉन्ग बताना था, ठीक है। देखते हैं आगे, नेक्स्ट देखो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन इकोलॉजी का है। पूछ रहा है कि जेनेटिक डाइवर्सिटी से रिलेटेड कौन सी बात इसमें से सत्य है, एग्जाम्पल है उसका, ठीक है। देखते हैं, पहला ऑप्शन कह रहा है कि variation in the potency of concentration of reserpine produced by Rauwolfia vomitoria. हमें पता है कि ये जो जेनेटिक डाइवर्सिटी होती है ये स्पीसीज के अंदर की चीज होती है, यानी कि स्पीसीज के अंदर चीजें क्या होती है, स्पीसीज के अंदर होती है सब स्पीसीज, वेराइटीज, है ना। तो एक स्पीसीज की कई सारी वेराइटीज हम जेनेटिक डाइवर्सिटी पे स्टडी करते हैं, जैसे कि मैंगो की अलग अलग वेराइटीज होती हैं, है ना, जैसे कि हम बोलते हैं कि राइस की अलग अलग वेराइटीज होती हैं, तो वो सब जेनेटिक डाइवर्सिटी के अंदर आती हैं। तो यहां भी ये बोल रहा है रोफोलिया वोमिटोरिया जो है उसकी डिफरेंट टाइप के वेरिएशंस को हम जेनेटिक डाइवर्सिटी में रख सकते हैं, विच इज अ करेक्ट, ठीक है।
तो ये इसका आंसर हो गया। अब इस पेपर में ज्यादातर ऑप्शन, ज्यादातर क्वेश्चंस में इसी तरह से आंसर आप लोग के आ सकते थे बायोलॉजी सेक्शन में कि एक स्टेटमेंट सही हो गया और तो बाकी को पढ़ना ही नहीं है। तो पेपर को आप लोग बहुत आराम से और बहुत ही जल्दी अटेम्प्ट कर सकते थे, एटलीस्ट बायोलॉजी सेक्शन को। तो ये चीज़ है यहाँ पे, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट सही हो गया है। देखते हैं बाकी चीज़ें गलत कैसे हैं। ओके, बी कह रहा है कि higher diversity of amphibians in the Western Ghats than in Eastern Ghats, गलत स्टेटमेंट है। ये स्पीसीज डाइवर्सिटी का एग्जाम्पल होता है, ठीक है। जेनेटिक डाइवर्सिटी, हमारे पास जो बायोडाइवर्सिटी है वो तीन प्रकार की होती है, जेनेटिक डाइवर्सिटी, स्पेसिफिक डाइवर्सिटी और इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी, ठीक है। तो ये स्पीसीज डाइवर्सिटी का एग्जाम्पल है। Next, greater variation of ecosystem found in India than in Scandinavia, ये इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये भी गलत हो गया। Next, greater diversity of plant species found in India compare to Central Asia, ये भी स्पीसीज डाइवर्सिटी का एग्जाम्पल है, तो ये तो गलत हो गया। जेनेटिक डाइवर्सिटी का एग्जाम्पल सिर्फ और सिर्फ ये है, क्योंकि ये स्पीसीज के अंदर की चीजों को कैटेगराइज कर रहा है, ठीक है। तो this is the correct option. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो ये क्वेश्चन कई सारे बच्चे पढ़ने में मिस्टेक कर सकते हैं, ठीक है। ये ट्रांसक्रिप्शन की बात नहीं कर रहा है, ये बात कर रहा है ट्रांसलेशन की। बोल रहा है कि अगर एमआरएनए को हम लोग यूज कर रहे हैं ट्रांसलेशन में, ये कह रहा है कि अगर हम एमआरएनए को यूज कर रहे हैं ट्रांसलेशन में, तो at the end of translation ऐसे कौन से फैक्टर्स होते हैं जो एमआरएनए से बाइंड करते हैं जिसकी वजह से ट्रांसलेशन खत्म हो जाती है, यानी कि पॉलीपेप्टाइड का फॉर्मेशन खत्म हो जाता है या बंद हो जाता है। आंसर इसका रो फैक्टर नहीं होगा, क्योंकि रो फैक्टर ट्रांसक्रिप्शन को खत्म कराता है, रिलीज फैक्टर्स ट्रांसलेशन को खत्म कराते हैं। इसका आंसर होगा रिलीज फैक्टर्स। हमें पता है ट्रांसलेशन तब बंद होती है जब हमारे पास स्टॉप कोडॉन आ जाता है। स्टॉप कोडॉन हमें पता है U A A, U G A and U A G होते हैं, ठीक है। जब ये तीनों कोडॉन में से कोई एक कोडॉन को एनकाउंटर करते हैं हमारे राइबोसोमल कॉम्प्लेक्सेस, तब वहां पे रिलीज फैक्टर्स बाइंड करते हैं और ट्रांसलेशन की प्रोसेस को स्टॉप कर दिया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। चलते हैं नेक्स्ट। ये देखो ह्यूमन रिप्रोडक्शन चैप्टर से क्वेश्चन पूछा गया है, एक एक करके देखते हैं क्या ऑप्शन सही होंगे, क्या ऑप्शन मैच करेंगे, देखते हैं।
सर्टोली सेल्स, हमें पता है सर्टोली सेल्स ह्यूमन टेस्टिस में प्रेजेंट होता है, मतलब मेल्स का कैरेक्टर है सर्टोली सेल्स। और सर्टोली सेल्स के दो फंक्शंस होते हैं, पहला होता है कि ये स्पर्म्स को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है और दूसरा होता है कि ये एक हार्मोन प्रोड्यूस करता है जिसका नाम होता है इनहिबिन। और ये जो इनहिबिन है ये एफएसएच की ओवर एक्टिविटी को सप्रेस करता है। देखते हैं सर्टोली सेल्स जो है इसमें से किससे मैच कर रहा है। It provides nutrition to the developing spermatozoa. तो पी का हो जाएगा फोर, पी का हो जाएगा फोर, ठीक है। तो पहले ही ऑप्शन से तुम लोग आंसर जज कर सकते हो, देख लो, और किसी में पी का फोर दिया ही नहीं हुआ है तो तुम लोग को यहीं से आंसर आ जाएगा, यही सही आंसर है। देखते हैं बाकी भी कैसे मैच होते हैं। यहां पे दिया है क्यू का फाइव, क्यू का फाइव, एफएसएच जो है वो ओव्यूलेशन को ट्रिगर करता है, सही बात है, लेकिन एफएसएच से ज्यादा एलएच जो है वो ट्रिगर करता है ओव्यूलेशन को। But this statement is also correct, FSH भी उसमें रोल प्ले करता है। प्लेसेंटा जो है वो एक न्यूरो एंडोक्राइन सिस्टम की तरह भी काम करता है, तो प्लेसेंटा हार्मोन्स भी सिक्रीट कर सकता है, एचसीजी, एचपीएल, ये सारे हार्मोन सिक्रीट करता है प्लेसेंटा। तो कोरियोनिक गोनाडोट्रोफिन सिक्रीट कर सकता है प्लेसेंटा, आर का वन हो जाएगा। यूरेथ्रा जो है हमें पता है कि वो कॉमन चैम्बर होता है मेल्स में, वो स्पर्म को भी कैरी करता है और वो यूरिन को भी कैरी करता है फ्रॉम ब्लैडर, ठीक है। तो urethra it carries urine from the bladder, okay. तो ये जो मैचिंग वाले क्वेश्चन आते हैं ये काफी आसान क्वेश्चन होते हैं, बायो वाले स्टूडेंट्स के लिए तो होते ही हैं, मैथ्स वाले स्टूडेंट भी आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं ट्रिक लगा के। ट्रिक में क्या होगा, आप ऑप्शन से जज कर सकते हैं। अगर आपको एक भी स्टेटमेंट सही लग रहा है, एक भी आपका मैचिंग वाला आपको ऑप्शन पता है, तो आप इजीली ऑप्शन से जज कर सकते हैं आंसर को, ठीक है। तो इस तरह से इसको सॉल्व किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखो, ये क्वेश्चन थोड़ा सा आप लोगों को ट्रिकी लग सकता है। कैसे? पूछ रहा है कि ऐसी कौन सी डिजीज है जिसका कॉजेटिव एजेंट को splicing of H N R N A की जरूरत पड़ती है। पहला पार्ट तो भूल जाओ, दूसरा पार्ट देखो, एच एन आर एन ए जो है उसमें स्प्लाइसिंग की जरूरत किसमें पड़ सकती है, आप लोग मुझे बताओ। एच एन आर एन ए जो है उसमें स्प्लाइसिंग की जरूरत पड़ सकती है कौन से टाइप के ऑर्गेनिज्म में? प्रोकैरियोट्स में पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशंस नहीं होती हैं, यानी कि प्रोकैरियोट्स में स्प्लाइसिंग, टेलिंग, कैपिंग इस टाइप के इवेंट्स नहीं होते हैं। यानी कि ये बात कर रहा है ऐसे पैथोजन की जो यूकैरियोटिक है, और इन चारों ऑप्शन में से यूकैरियोटिक कौन सा ऑर्गेनिज्म होता है, मतलब इन चारों डिजीज को कॉज करने के लिए कौन सा ऑर्गेनिज्म ऐसा हमें चाहिए जो यूकैरियोटिक होगा।
Answer is malaria. क्यों? मलेरिया को कॉज करता है प्लाज्मोडियम, और Plasmodium is a unicellular eukaryote. Plasmodium आप लोगों ने अगर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चैप्टर पढ़ा है तो उसमें आप लोगों ने पढ़ा होगा कि Plasmodium is a type of protist जो कि प्रोटोजोआ कैटेगरी के स्पोरोजोअन, अ, कैटेगरी में आता है। तो malaria should be the answer because it's the only eukaryote in this option. ठीक है, बाकी सारी बैक्टीरियल डिसऑर्डर्स है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये देखो, अब लास्ट लास्ट में थोड़े ट्रिकी क्वेश्चंस आ रहे हैं। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है? ये बोल रहा है कि हमने पाँच टाइप के कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स दिए हुए हैं और एक एंजाइम दी है जिसकी एक्टिव साइट ट्रायंगुलर है। ठीक है, वो बोल रहा है कि इन पाँच कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स में से कौन से इनहिबिटर इस एंजाइम को इनहिबिट कर सकते हैं। सिंपल आंसर है, जो भी तुम्हारे इनहिबिटर्स हैं जिनमें ऐसी साइट्स प्रेजेंट हैं जो कि सबस्ट्रेट से या एंजाइम की एक्टिव साइट से रिजेंबल कर रहे हैं, वो सब इस एंजाइम को इनहिबिट कर सकते हैं। ठीक है, एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि ऐसे इनहिबिटर्स जिसमें कुछ ऐसी साइट्स प्रेजेंट होती हैं जो कि एक्टिव साइट पे बाइंड कर सकती हैं, वो सब कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर की तरह एक्ट कर सकते हैं फॉर दिस एंजाइम। तो ट्रायंगुलर है इसकी एक्टिव साइट, तो कौन से ट्रायंगुलर, अ, पॉकेट्स कैरी करने वाले इनहिबिटर्स यहाँ पे प्रेजेंट है? देखो इसमें ट्रायंगुलर पॉकेट्स हैं, इसमें भी है, बाकी और किसी में है, बाकी और किसी में नहीं है। तो पी एंड एस इस एंजाइम को कॉम्पिटिटिवली इनहिबिट कर सकते हैं। तो this should be the answer, P and S should be the answer, A है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट। देखो ये भी थोड़ा सा समझने वाला क्वेश्चन है, हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल से क्वेश्चन पूछा गया है। ये एक डिसऑर्डर है जिसका नाम है sickle cell anaemia. We know कि sickle cell anaemia is an autosomal recessive disorder. ठीक है, कह रहा है कि हमने दस हजार इंडिविजुअल्स को चुना है एक पॉपुलेशन में से, जिसमें से चार लोगों को सिकल सेल एनीमिया है। ठीक है, अब उसके बाद वो पूछ रहा है कि हमें ये बताओ कि इस दस हजार की पॉपुलेशन में से heterozygous for sickle cell anaemia कितने इंडिविजुअल्स होंगे। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा आप लोगों को समझना था इस क्वेश्चन को। बोल रहा है दस हजार में से चार लोगों को सिकल सेल एनीमिया है, यानी कि क्यू स्क्वायर क्या हो जाएगा? क्यू स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी फोर अपॉन टेन थाउजेंड।
ठीक है, यानी कि क्यू स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी four into ten to the power minus four. तो क्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी? क्यू की वैल्यू हो जाएगी रूट ऑफ दिस, और रूट ऑफ दिस की वैल्यू क्या हो जाएगी? Two into ten to the power minus two, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो टू। तो आप लोगों को क्यू की वैल्यू पता चल गई है ना। क्यू की वैल्यू अगर हम लोग को पता चल गई है तो हम पी की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। कैसे? P plus Q is equal to one, तो P is equal to one minus Q, one minus zero point zero two is equal to zero point nine eight, है ना, जीरो पॉइंट नाइन एट यहां पे आ जाएगा। ये आप लोगों का क्या हो जाएगा? ये आप लोगों का हो जाएगा P। P और Q दोनों निकल गए हैं। हेट्रोजाइगोट्स का क्या फॉर्मूला होता है? हेट्रोजाइगोट्स अगर हमें निकालने हैं तो बस हमें टू पी क्यू करना पड़ेगा, है ना। तो two into P into Q करेंगे, क्या आंसर आएगा? Two into zero point nine eight into zero point zero two, two into zero point nine eight into zero point zero two will be the frequency of heterozygotes. ठीक है, जब ये वैल्यू तुम लोग के पास आ जाएगी तो बस उसको तुम लोग को टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है और तुम लोग के पास आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन इतना सिंपल था कि आपको यहां से इस इस क्वेश्चन में जो चीजें दी गई है उससे क्यू स्क्वायर पता चल जाएगी। उस क्यू स्क्वायर से आप क्यू निकाल लो, क्यू निकल गया तो P plus Q equal to one से आप पी निकाल लो, पी निकल गया तो two into P into Q करके सीधा हेट्रोजाइगोट्स निकाल लो। पर वो हेट्रोजाइगोट्स जो निकलेंगे वो हेट्रोजाइगोट्स वाले इंडिविजुअल की फ्रीक्वेंसी निकलेगी, उसको टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे तो आप लोगों का आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो दिस वाज अ क्वेश्चन जो कि हम मॉडरेट बोल सकते हैं, बट ये भी काफी आसान ही है। ठीक है, लेकिन बच्चों को बायोलॉजी में मैथ्स लगाना नहीं पसंद है तो इसको मॉडरेट में हम लोग मान सकते हैं। ओके, चलो नेक्स्ट, ये देखो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, बायोटेक्नोलॉजी से है क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया प्यारा क्वेश्चन है, बस इसको पढ़ना आना चाहिए क्वेश्चन को आप लोगों को। ठीक है, अगर कोई बच्चा ये डायग्राम और ये क्वेश्चन देख के आगे बढ़ गया तो फिर तो गया, है ना। इसको पढ़ो और देखो क्या है इसका आंसर। क्वेश्चन कह रहा है कि हमने क्या किया, एक प्लाज्मिड लिया है जिसका नाम है पी आई ए टी, ठीक है, जिसकी लेंथ है 3.5 किलोबेस। ठीक, उस प्लाज्मिड के अंदर हमारे पास बहुत सारी रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस साइट है। ठीक है, जैसे कि यहां पे इको आर वन की कट साइट है, हिंड थ्री की साइट्स हैं और नॉट रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की तीन साइट्स हैं, ये, ये और ये। ठीक है, अब वो कह रहा है कि उसने इको आर वन और हिंड थ्री के बीच में एक हजार बेस पेयर का सीक्वेंस इंसर्ट कर दिया है, ऐसा उस, उसने हमें क्वेश्चन में बोला है। ठीक है, ठीक, तो हमने 3.5 किलो बेस पेयर वाले प्लाज्मिड में 1000 बेस पेयर का और डीएनए इंसर्ट कर दिया, मतलब जो टोटल लेंथ है इस प्लाज्मिड की वो अब 3.5 से बढ़ के 4.5 केबी हो जाएगी। ठीक, उसके बाद ये कह रहा है कि ऐसा करने के बाद हमने दो एक्सपेरिमेंट किए। पहले एक्सपेरिमेंट में हमने इस प्लाज्मिड को कट किया नॉट वन और इको आर वन से। पहले एक्सपेरिमेंट में हमने इस प्लाज्मिड को कट किया नॉट वन और इको आर वन से, ठीक है, और उसका जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस किया। दूसरे एक्सपेरिमेंट में हमने इसी प्लाज्मिड को कट किया not one and Hind three से और फिर उसका जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस किया। और जब दोनों में ही जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस हम करेंगे तो हमको स्पेसिफिक बैंड्स दिखेंगे, क्योंकि कट्स अगर हम लगाएंगे तो हमको डिफरेंट डिफरेंट फ्रैगमेंट्स मिलेंगे जो कि जेल में अलग-अलग जगह रिजॉल्व होंगे, है ना। वही ये पूछ रहा है कि हमको बैंड्स कौन-कौन से मिलेंगे और कितनी कितनी लेंथ्स के मिलेंगे। ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आपको बस कट्स लगाते जाने हैं जहां जहां इन्होंने बोले हैं। देखते हैं, पहले ये कह रहा है कि इसने नॉट वन और इको आर वन का कट किया है। ठीक है, नॉट वन यहां पे है, नॉट वन यहां पे है, नॉट वन यहां पे है और इको आर वन यहां पे है। ठीक, तो एक फ्रेगमेंट तो हमको ये मिल जाएगा, ओके, दूसरा हमको ये मिल जाएगा क्योंकि यहां पे इको आर वन और नॉट वन के बीच कट किया है तो ये मिल जाएगा। तीसरा हमको नॉट वन और नॉट वन के बीच का कट मिल जाएगा, ठीक है, और चौथा हमको यहां से यहां के नॉट वन के बीच कट मिल जाएगा, यानी कि ये चौथा कट मिल जाएगा। ओके, तो पहले एक्सपेरिमेंट में हमको चार फ्रेगमेंट्स मिलेंगे डीएनए के ऑफ डिफरेंट लेंथ्स, जिनकी इलेक्ट्रोफोरेसिस करने पे हमको चार बैंड्स मिलेंगे जेल प्लेट पे। ओके, नेक्स्ट में वो क्या कह रहा है, नेक्स्ट में वो कह रहा है कि हमने नॉट वन और हिंड थ्री से कट किया है। ठीक, नॉट वन और हिंड थ्री से अगर मैं कट कर रहा हूं डीएनए को तो मुझे कितने फ्रैगमेंट्स मिलेंगे ये देखते हैं। Not one, not one, not one, ठीक है, तीन कट्स किए हमने और ये है हिंड थ्री। ठीक, एक नॉट वन नॉट वन का तो हमको ये फ्रैगमेंट मिल जाएगा, मतलब यहां से यहां तक, ठीक है, एक ये मिला। ओके, अब इधर से आगे चलते हैं, not one eco R one से तो कट किया नहीं है तो ये नॉट वन जाएगा यहां तक, तो यहां से यहां तक हमको एक दूसरा फ्रेगमेंट मिल जाएगा। ओके, फिर यहां से शुरू करो, ये नॉट वन से हिंड थ्री में हम से हमने कट किया है तो इस नॉट वन से इस हिंड थ्री तक, मतलब ये वाला तीसरा फ्रेगमेंट मिलेगा, और इस हिंड थ्री से इस नॉट वन तक चौथा फ्रैगमेंट्स मिलेगा। यानी कि दोनों ही एक्सपेरिमेंट्स में, दोनों ही कट्स में हमको चार चार फ्रैगमेंट्स मिल रहे हैं। तो अगर हम लोग चार चार कट्स वाले ऑप्शन को ही देख लें तो ही हमारा आंसर आ जाएगा। लेंथ तो हमको देखने की जरूरत ही नहीं है। अब अगर ऑप्शंस तुम लोग देख रहे हो यहाँ पे, पहले ही ऑप्शन में आप लोगों को चार फ्रैगमेंट्स वाले दोनों में ही बैंड्स दिए हुए हैं, यही इसका आंसर हो जाएगा। अगर दूसरे ऑप्शंस में आपको चार चार वाले ऑप्शंस मिलते तो आपको लेंथ देखने की जरूरत थी, लेकिन यहाँ पे तो बाकी ऑप्शन में तो हमको चार चार वाले बैंड्स वाले ऑप्शन ही दिए। देखो इसमें तीन बैंड्स हैं विच इज इनकरेक्ट, इसमें भी तीन बैंड्स हैं विच इज अगेन इनकरेक्ट, इसमें दो ही बैंड्स हैं विच इज अगेन इनकरेक्ट। तो ऑप्शन देख के भी आंसर आप लोग बहुत जल्दी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा A, because we have got four four fragments in both the experiments. Okay, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लास्ट क्वेश्चन है पेडिग्री एनालिसिस का। बार बार ये क्वेश्चन हमने अपने मॉक्स में पूछा है, बार बार हमने ये चीज अपनी क्लास में डिस्कस की है, क्रैश कोर्स में डिस्कस किया था, बहुत बार ये क्वेश्चन डिस्कस किया गया था और क्वेश्चन आ भी गया, ठीक है। देखते हैं क्या है ये क्वेश्चन। क्वेश्चन बोल रहा है कि ये पेडिग्री चार्ट एक दिया हुआ है मुझे, है ना, और इस पेडिग्री चार्ट में मेरे पास ऐसा आ, केस आया है जिसमें पहले जनरेशन में ये फीमेल अफेक्टेड नहीं है, ये मेल अफेक्टेड है, ठीक। इनके दो बच्चे होते हैं जिसमें से कोई भी अफेक्टेड नहीं है, ठीक। इधर आ जाते हैं तो इसकी शादी एक आदमी से हुई जो भी जो कि अफेक्टेड नहीं है, इनके बच्चों में एक बच्ची अफेक्टेड है, ठीक है। अब पेडिग्री को आप लोग लॉजिक से सॉल्व कर सकते हैं बहुत इजीली, लॉजिक के साथ साथ ट्रिक्स से बहुत इजीली इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता था। जैसे कि अगर आप लोगों को ये चीज़ दिख रही है कि एक पेडिग्री में मेल भी अफेक्टेड है और फीमेल भी अफेक्टेड है, तो आप लोग की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है कौन से टाइप की डिसऑर्डर के होने की, ऑटोजोमल डिसऑर्डर होने की। पहले आपको जज करना है कि क्या ये डिसऑर्डर सेक्स लिंक्ड है या फिर ये ऑटोजोमल है, ठीक है। अगर सिर्फ एक ही टाइप के इंडिविजुअल्स अफेक्ट हो रहे हैं, यानी कि सिर्फ मेल या सिर्फ फीमेल, तो वो सेक्स लिंक्ड हो सकता है, ठीक है।
लिंक्ड इनहेरिटेंस के केस में मेल्स बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं, क्योंकि अगर वाई लिंक्ड है तब तो सिर्फ मेल्स ही अफेक्टेड होंगे, और एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर्स होते हैं, एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर्स होते हैं, तो भी उसमें मेल्स की ही अफेक्टेड होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है। ठीक है, तो अगर आप लोगों को ऐसे केसेस मिलते हैं जिसमें बहुत सारे मेल्स अफेक्टेड हो रहे होते हैं तो वो एक्स या वाई लिंक्ड डिसऑर्डर हो सकता है। ठीक है, हो सकता है, मैं बोल रहा हूँ हमेशा नहीं, पर ज़्यादातर केस में ये चीज़ देखी जाती है। लेकिन अगर मेल और फीमेल दोनों ही लगभग इक्वल प्रोपोर्शन में अफेक्टेड हो रहे हैं तो प्रोबेबिलिटी इस चीज़ की बढ़ जाती है कि वो डिसऑर्डर ऑटोसोमल हो। तो यहाँ पे हम ट्रिक अप्लाई कर रहे हैं कि ये डिसऑर्डर ऑटोसोमल है क्योंकि इसमें मेल और फीमेल दोनों ही अफेक्टेड हैं इस पूरी पेडिग्री चार्ट में। ठीक है, जब हम ये चीज़ कंक्लूड कर लेते हैं कि whether it is sex linked और ऑटोसोमल, तो हमको दूसरी चीज़ देखनी पड़ती है कि क्या वो ऑटोसोमल डोमिनेंट है या फिर वो ऑटोसोमल रिसेसिव है, है ना। देख लेते हैं क्या चीज़ है। देखो, अगर ये ऑटोसोमल रिसेसिव है तो हम मान के चलते हैं कि क्या होगा आगे, वो देखने वाली चीज़ है। अगर ये ऑटोसोमल रिसेसिव है तो इस पर्सन का both the chromosome should be affected. ठीक है, जब इसके दोनों क्रोमोसोम पे डिसऑर्डर होगा तभी तो ये अफेक्टेड होगा in case of autosomal recessive case, है ना। और दिस कैन बी कैरियर और नॉर्मल। एक बार के लिए हम इसको नॉर्मल और एक बार के लिए हम इसको कैरियर मान के चलते हैं। ठीक है, मान लिया नॉर्मल है। ठीक, अगर ये नॉर्मल है तो इसके दोनों ही बच्चों में एक नॉर्मल और एक अफेक्टेड वाला क्रोमोसोम जाएगा। ठीक, इसको तो हम छोड़ ही देते हैं क्योंकि इसकी जनरेशन आगे बढ़ नहीं रही है। यहां पे देखते हैं तो this is carrier, this female is carrier. ठीक, अब इस कैरियर फीमेल के बच्चे में डिसऑर्डर है, है ना। अगर इस कैरियर फीमेल के बच्चे में डिसऑर्डर है और ये डिसऑर्डर ऑटोसोमल रिसेसिव है तो इस बंदे को कैरियर होना ही पड़ेगा। मतलब इस पर्सन को और इस पर्सन को हेट्रोजाइगस फॉर दिस ट्रेट होना ही पड़ेगा। अगर ये नॉर्मल होता पूरी तरह से तो इसका बच्चा अफेक्टेड नहीं होता। ठीक है, तो अगर इस केस में ये डिसऑर्डर ऑटोसोमल रिसेसिव फैशन में इनहेरिट हो रहा है तो इस पर्सन को कैरियर होना ही पड़ेगा। अगर ये नॉर्मल होता तो फिर इसके सारे बच्चे नॉर्मल होने चाहिए थे, जो कि नहीं है इस क्वेश्चन में case, because this is affected, है ना। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का probable answer autosomal recessive disorder हो जाएगा। ठीक है, अब देखो ऑटोसोमल डोमिनेंट क्यों नहीं हो सकता है, कुछ बच्चे ये भी पूछ सकते हैं, है ना। ऑटोसोमल डोमिनेंट ना होने का रीजन है एक, वो क्या रीजन है? रीजन ये है कि अगर आपको इस तरह का पैटर्न दिखता है जैसा मैं बताने जा रहा हूं कि पेरेंट्स अफेक्टेड है लेकिन प्रोजनी सारी नॉर्मल है, तो वो रिसेसिव वाला केस होता है। अगर पेरेंट अफेक्टेड है और प्रोजनी भी अफेक्टेड है या फिर कुछ एक आध प्रोजनी अफेक्टेड है, तो वो ऑटोसोमल डोमिनेंट होने का केस ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। बट यहाँ पे देखो ये पेरेंट अफेक्टेड है लेकिन इनके दोनों प्रोजनी नॉर्मल है, यानी कि ये डिसऑर्डर ऑटोसोमल रिसेसिव है। अब देखो ये दोनों पेरेंट नॉर्मल है लेकिन इसकी प्रोजनी अफेक्टेड है, है ना, यानी कि ये डिसऑर्डर रिसेसिवली ही इनहेरिट हो रहा है, क्योंकि रिसेसिव मतलब वही है जो छुप जाए, है ना। यहां पे तो है लेकिन दूसरी में ये छुप गया है, यहां पे छुपा हुआ है, यहां पे दिख रहा है। तो जो चीजें छुप जाती हैं, जो ट्रेट्स छुप जाते हैं, those are recessive, और इसमें हमको क्लियरली रिसेसिवनेस दिख रही है। So this is an example of autosomal recessive disorder. और ये जो थ्री है, ये जो मेल है, ये हेट्रोजाइगस है इस ट्रेट के लिए, ओके। तो इसका आंसर यही हो जाएगा कि this disorder is autosomal recessive with heterozygous male in this case, इसके फादर को, ठीक है। तो ये था हमारा पेपर का discussion of IAT 2023 biology section. Paper बहुत ही आसान था, लास्ट के चार पांच क्वेश्चन थोड़े से कंसेप्चुअल थे, लेकिन अगर आपने क्रैश कोर्स लिया था, आपने अगर हमारे कोर्सेज से पढ़ा था, तो आप लोग का एक भी क्वेश्चन नहीं छूटता। सारी की सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हम लोगों ने डिस्कस की थी, ईदर इन मॉक डिस्कशंस, है ना, either in year long course की क्लासेस, ईदर इन क्रैश कोर्स की क्लासेस, हर चीज़ डिस्कस थी और हर डिस्कस चीज़ से कहीं ना कहीं क्वेश्चन पूछा गया था। जो प्रेडिक्शंस हुए थे वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे गए थे, कंसेप्चुअल क्वेश्चन भी वहीं से पूछे गए थे। ये पेडिग्री एनालिसिस जैसे हम देख रहे हैं, ये भी प्रेडिक्टेड ही क्वेश्चंस थे, है ना। तो ये था हमारा IAT 2023 का paper discussion. Hope you enjoyed the video. Thank you.